दोस्तो किया आप भी Indian Oil Corporation Company का शेर होगर हो तो इस वीडिये पर हम जारेंगे दोस्तो इंडियाड ओयल Corporation Company का स्टॉक का डिविडेंड हिस्ट्री के बारे में तो इसका कारण प्राइस देख सकते हो कितना है stock दोस्तो crash करता जा रहा है यहाँ पर और इस stock का दोस्तो dividend amount यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तो तो यहाँ पर यह है इसका dividend amount यह है दोस्तो इसका X date dividend का 2022 साल में दोस्तो इसने 2 rupees for錢 का dividend दिया था 2022 साल में ही दोस्तो इसने 4 रूपीस का डिविदेन दिया था 2021 साल में दोस्तो 5 रूपीस का डिविदेन 2021 साल में ही 1 रूपीस 50 पेसे का भी दिया था 2021 साल में ही 203 रूपीस का डिविदेन दिया था और उसी साल में ही 7 रूपीस 50 पेसे का भी डिविदेन दिया था पेसे का डिविडेंट 2018 साल में 6 रुपीज, 75 पेसे का डिविडेंट 2018 साल में दोस्तो इसने 2 रुपीज का डिविडेंट दिया था, 2018 साल में ही 219 रुपीज का भी डिविडेंट दिया था, 2017 साल में दोस्तो इसने 1 रुपीज का डिविडेंट दिया था, उसी साल में और भी दो बार दिया था जो 4 रूपीज 50 पेसे का and 13 रूपीज 50 पेसे का 2016 साल में दोस्तो इसने 8 रूपीज 50 पेसे का डिविडेंट दिया था 2016 साल में ही 5 रूपीज 50 पेसे का डिविडेंट दिया था 2015 साल में 6 रूपीज 60 पेसे का डिविडेंट दिया था में 2015 साल में दुहादर स्चोधा साल में 8 सट्रोफों talkin' Oh 2010 साल में 213 रुपीज का, 2009 यार्ज में 277 रुपीज 50 पेसे का, 2008 यार्ज में 205 रुपीज 50 पेसे का 2007 साल में दोस्तो इसने 13 रुपीज का डिविडेंट दिया था, 2006 यार्ज में 206 रुपीज का 2006 यार्ज में 212 रुपीज 50 पेसे का डिविडेंट भी दिया था दो हजार फाइब यार्स में दोस्तो दस रुपीज का डिविडेंट था दो हजार चार साल में दोस्तो फोर रुपीज पचास पेसे का डिविडेंट था दो हजार फोर यार में ही दोस्तो सोला रुपीज का एंड फाइब रुपीज का भी डिविडेंट दिया था एन 2003 साल में 205 रूपीज का, 2002 साल में 11 रूपीज का, 2011 साल में 9 रूपीज 50 पेसे का डिविडेन दा दोस्तो तो जरू कमेंट करना कि क्या आप में IOC का ही शेर होल्डर हो ना कि किसी दूसरे कमपनी का